भागलपुर के नाथनगर मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के महमदपुर वार्ड संख्या सात में बमनुमा डिब्बे और खोखा मिलने से इलाके में दहशत फैल गई। घटना में पांच बमनुमा डिब्बे और सात खोखे बरामद किए गए हैं। बताया जा रहा है कि देर रात असामाजिक तत्वों ने शंकर चौधरी के घर के पास स्थित गोहाल में आग लगा दी थी। सुबह जब शंकर चौधरी का परिवार वहां पहुंचा तो जमीन पर बमनुमा डब्बे और खोखे पड़े हुए देखे, जिसके बाद घटना की सूचना मधुसूदनपुर थाने की पुलिस को दी गई। वहीं सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर क्षेत्र में सुरक्षा बनाए रखने के लिए कैंप कर रही है और बम निरोधक दस्ते को सूचना दे दी गई है। इससे पहले भी नाथनगर इलाके में कई बार बम मिलने की घटनाएं सामने आई है, जिनमें कई लोगों की मौत भी हो चुकी है। वहीं घटना से स्थानीय लोगों में डर और चिंता का माहौल बना हुआ है और प्रशासन द्वारा सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं।
तो ये ये सारी घटना हम लोग को सुबह पता चली है और रात में तो आग का जो घटना था वो हम लोग फायर ब्रिगेड बुला के सा, सारा कुछ घटना को बताएं।
हम्म हम्म
जब सुबह हुई तो जब मेरी मम्मी चारा लगाने के लिए आई, आई तो देखिएगा ये ये सब बारूद का डिब्बा और ये सब डब्बा रखा हुआ है, खो खोखा रखा हुआ है।
हाँ, खोखा भी है। हम्म।
और वो वो सब सब देखने के बाद जब पता चला तो हम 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 सभी लोगों ने पुलिस को ये सारी घटना की जानकारी दी और वो छानबीन कर रही है।
क्या लगता है किसी पे शक वगैरह आपका?
हाँ सर, शक तो है क्योंकि पड़ोसी मे, मेरे गोतिया से झगड़ा चल रहा है, जमीन का विवाद चल रहा है, दो बार घर घुस के मारा है, मे, मेरे साथ दुर्व्यवहार करने की कोशिश भी की है।
हाँ हाँ। क्या लगता है वो उस लोगों ने ये बम वगैरह फेंका है?
हम सर ये हम देखे नहीं है तो हम बता नहीं सकते, शक के दायरे में है, हम शक के दायरे में उसको डाल सकते हैं क्योंकि चार यह सर डर बहुत लग रहा है, डर का माहौल है और हम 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 प्रशासन से सुरक्षा की मांग करते हैं।
हम्म। डर लग रहा है बम वगैरह? भयभीत है आप लोग?
घर पूरा खाली कर दिया और भगाने का भी धमकी दे दिया है घर से।
कौन कौन दिया है?
आ, वो सूरज चौधरी, मंगल चौधरी पड़ोसी, और मेरे मेरे पास सबूत के तौर पे video है।
पड़ोसी आपके?
पड़ोसीके बगलके पड़ोसी उठेलकै, उठलियै तऽ पानि दए कऽ बुतैते बुतैते तब फेरो पानि अयलै प्रशासन लए करके, फेरो बुतेलकै तब फेरो गेलै।
हम्म हम्म
आ भोरके उठलियै ने तब देखै छियै गन ईसब, देखै छियै गन कि खोलिया हौ हौ डिब्बा, आरो की देखबै बेटा।
तऽ की की जललो? हँ, की की हम्म। केकरो झोपड़ी में आग लगलो छै?
चानो देवीके शंकर चौधरी झोपड़ी बासा पर।
कहाँ में आग लगलो छै?
भागलपुर के नाथनगर मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के महमदपुर में बमनुमा डब्बा और खोखा मिलने के बाद से मोहल्ले में भय का माहौल है। घटना को हुए आठ घंटे से अधिक समय बीत चुका है, लेकिन बम निरोधक दस्ते की टीम अभी तक मौके पर नहीं पहुंच पाई है। बम निरोधक टीम को मुंगेर के जमालपुर से आना होता है, जिससे वहां पहुंचने में काफी समय लगता है। इस देरी के कारण घटनास्थल पर अनहोनी की आशंका भी बनी हुई है। City S P doctor K Ramdas और डी एस पी राकेश कुमार ने घटनास्थल का दौरा कर स्थिति का जायजा लिया। City S P doctor K Ramdas ने यह पुष्टि की कि बरामद किए गए बम कंट्री मेड बम है। शुरुआती जांच में आपसी रंजिश की बात भी सामने आई है। फिलहाल स्थानीय पुलिस घटनास्थल पर तैनात है और सुरक्षा व्यवस्था बनाए हुए है।
हाँ, इसे देखने के मात्र इसमें लग रहा है क्रूड कंट्री मेड बम है। अभी टीम पहुंचेगा, डिफ्यूज बम डिस्पोजल टीम भी पहुंचेगा, एफ एस एल भी पहुंचेगा, एक्सपर्ट टीम पहुंच जांच करने के बाद पता चलेगा वो किसी तरह बम है, उस वक्त होगा।
प्रथम दृष्टया सर क्या लग रहा है कि आपसी रंजिश या फिर दहशत फैलाने के ख्याल से इस तरह की बम?
ये कंट्री बम नहीं, इसमें जांच चल रही है, अभी कुछ नहीं पता सकता। इसमें कांड दर्ज करके उचित कार्रवाई होगा, जांच होगा।
भागलपुर के ललमटिया थाना क्षेत्र के टमटम चौक पर सोमवार को एक धार्मिक स्थल पर विशेष रंग का झंडा फहराए जाने से इलाके में तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई। इसके परिणाम स्वरूप दोनों पक्षों के बीच तनाव बढ़ गया और स्थिति को संभालने के लिए पुलिस और शांति समिति के सदस्य तुरंत मौके पर पहुंचे। भागलपुर के city S P doctor K Ramdas, D S P Rakesh Kumar, Nathnagar inspector Rajiv Ranjan Singh और अन्य पुलिस अधिकारियों ने मौके पर पहुंचकर स्थिति को नियंत्रण में किया। पुलिस ने चौक पर कैंप स्थापित कर सुरक्षा सुनिश्चित की और वर्तमान में स्थिति सामान्य बताई जा रही है। सिटी एस पी के अनुसार घटना की सी सी टी वी फुटेज की जांच की जा रही है और आरोपी की गिरफ्तारी के लिए प्रयास जारी है। जानकारी के अनुसार काली प्रतिमा विसर्जन के दौरान एक युवक ने धार्मिक स्थल की बाहरी दीवार पर चढ़कर झंडा लहराया था, जिसका video वायरल हो गया था। वहीं पुलिस ने इस मामले में तेजी से कार्रवाई करते हुए आरोपी युवक को चौबीस घंटे के भीतर गिरफ्तार कर लिया था और प्रेस वार्ता के माध्यम से इसकी जानकारी भी साझा की।
लालमटिया में ललमटिया में एक धार्मिक स्थल पे एक विशेष रंग का झंडा लगा दिया है, उसमें हम कुछ जांच किया गया है, फिर वो पहुंच के उधर एक सी सी टी वी भी लगा दिया, उसमें अभी video फुटेज को अभी अभी चेक कर रहा हूँ।
जी।
उसमें भी उसमें भी एफ I R होगा, एफ I R करने के बाद उसमें उचित कार्रवाई होगा।
इसमें एफ I R भी होगा।
भागलपुर में आगामी पैक्स चुनाव को लेकर जिला प्रशासन ने तैयारियों को लेकर कदम बढ़ा दिए हैं। इसी संदर्भ में उप विकास आयुक्त प्रदीप कुमार सिंह ने अपने कार्यालय में अधिकारियों और पदाधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक के दौरान उप विकास आयुक्त ने शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव संपन्न कराने के लिए कई आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए। उप विकास आयुक्त प्रदीप कुमार सिंह ने कहा कि शांतिपूर्ण चुनाव कराना जिला प्रशासन के लिए एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है और इसे सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए सभी को मिलकर कार्य करना होगा। बैठक में चुनावी प्रक्रियाओं को सुचारू रूप से संपन्न करने के लिए रणनीति पर चर्चा की गई और अधिकारियों को अपने अपने क्षेत्रों में सुरक्षा और अन्य तैयारियों को सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए।
भागलपुर गोराडी थाना क्षेत्र के मोहनपुर में सोमवार की सुबह दस बजे आंगनवाड़ी में पढ़ने जा रही पाँच वर्षीय बच्ची की बिजली करंट लगने से मृत्यु हो गई। मृतक की पहचान मोहनपुर निवासी बासुकी मंडल की पुत्री आंचल कुमारी के रूप में हुई है। वहीं इस दुखद घटना से पूरे इलाके में शोक और आक्रोश का माहौल है। ग्रामीणों का आरोप है कि यह घटना बिजली विभाग की लापरवाही के कारण हुई है। बताया जा रहा है कि बिजली विभाग द्वारा लगाए गए तारों में सीमेंट के बजाय लोहे के पोल का उपयोग किया गया है, जिसमें अक्सर करंट प्रभावित रहता है। ग्रामीणों ने बताया कि समस्या की शिकायत कई बार बिजली विभाग के लाइनमैन दिलीप कुमार से की गई थी, लेकिन उनके द्वारा पोल बदलने के लिए पैसे की मांग की जाती थी। पैसे ना देने की वजह से लोहे का पोल नहीं बदला गया, जिसके कारण बच्ची को करंट लगा और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। वहीं घटना की सूचना मिलने पर गोराडी थाना पुलिस ने मौके पर पहुंचकर सबको अपने कब्जे में ले लिया और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
नाम है लड़की का?
आंचल कुमारी।
क्या हुआ है?
स्कूल भेज भेजी मम्मी आंगनबाड़ी पढ़ने के लिए, तो जाते समय रास्ते में पोल था, पोल में लाइन आया, लाइन करंट लगकर सट गया, पोल में सट गया।
हम्म। क्या बजे का घटना है?
साढ़े नौ बजे।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, भागलपुर, बिहार। कॉल करें nine four three one double four double six double zero.
Bhagalpur के बाईपास थाना क्षेत्र में सोमवार को पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर बड़ी कार्रवाई करते हुए चार संदिग्धों को गिरफ्तार किया है। इस कार्रवाई का नेतृत्व थाना अध्यक्ष प्रभात कुमार ने किया। जानकारी के अनुसार पुलिस को देर शाम सूचना मिली थी कि रिक्शा डी के पास कुछ व्यक्ति बिना नंबर की मोटरसाइकिल पर हथियार लेकर घूम रहे हैं और ग्रामीणों द्वारा हस्तक्षेप करने पर वे बाईपास सड़क की ओर भाग गए। वहीं सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने बाईपास सर्विस रोड पर रॉकी इलेक्ट्रॉनिक्स और पार्ट्स वर्क्स के सामने पहुंची तो उन्होंने देखा कि दो मोटरसाइकिल पर चार व्यक्ति तेजी से आते हुए दिखाई दिए, जिसके बाद पुलिस को देखते हुए संदिग्ध भागने का प्रयास करने लगे। इसी दौरान एक व्यक्ति ने अपने कमर से देसी कट्टा निकालकर सड़क पर फेंक दिया, जिसके बाद पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए दोनों मोटरसाइकिल पर सवार चारों युवकों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार किए गए युवकों की पहचान अभिजीत कुमार मिश्रा, सोनू कुमार, अमृत कुमार और नीलांचल पांडे के रूप में की गई है, जिसके पास से पुलिस ने एक देसी कट्टा, दो जिंदा कारतूस, दो बिना नंबर प्लेट की मोटरसाइकिल और चार मोबाइल फोन बरामद किए हैं।
bhagalpur Sabour थाना क्षेत्र के एक निजी होटल में राष्ट्रीय मानवाधिकार एवं आर टी आई जागरूकता संगठन भारत द्वारा अविनाश झा उर्फ बाबा को सम्मानित किया गया। बाबा पूर्णिया जिले से पधारे थे और उन्हें अंगवस्त्र व पुष्पमालाओं से सम्मानित किया गया। इस अवसर पर प्रदेश अध्यक्ष सह महासचिव राष्ट्रीय सलाहकार समिति सुमित कुमार, मीडिया प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष विभूति सिंह, युवा प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष संजीव कुमार समेत अन्य पदाधिकारी भी उपस्थित रहे। गौरतलब है कि अविनाश झा ने पहले द्वादश ज्योतिर्लिंग और चार धाम की पैदल यात्रा पूरी की थी, जिसमें उन्होंने लगभग सोलह हजार किलोमीटर की दूरी तय की थी। अब वह चौवालीस शक्तिपीठ, बारह ज्योतिर्लिंग और चार धाम की साइकिल यात्रा पर निकलेंगे, जिसमें कुल बाईस हजार किलोमीटर की दूरी तय करेंगे।
इससे पहले सबसे पहले तो सभी को जय श्री राम, हर हर महादेव। मैं साइकिल यात्रा से पहले द्वादश ज्योतिर्लिंग सह चार धाम पदयात्रा कर चुका हूं और उद्देश्य एक ही है कि सनातन धर्म का शौर्य को बढ़ाना। और दूसरा चीज़ है साइकिल यात्रा निकालने का कि सनातन धर्म का जो प्रचार प्रसार हो मेरे जरिए वो अलग है, और उसके अलावा पूर्णिया जिला में एक गौशाला का निर्माण करना है, जिसके कारण ये यात्रा निकाला गया था। क्योंकि अभी के डेट में सबसे ज़्यादा गौ तस्करी अगर कहीं हो रहा है तो वो पूर्णिया जिला, क्योंकि बांग्लादेश बंगाल का रास्ता वही है। आ, उसके लिए एक गौशाला का निर्माण करना है। तो ये पहले भी मैंने सोचा था, लेकिन कुछ कारणवश विलंब हो गया। और इस यात्रा का उद्देश्य गौशाला, सनातन धर्म का शौर्य को बढ़ाना और इन्वायरमेंट, पर्यावरण जो है किस जगह पे जा रही है। अभी के समय में हम लोग टी शर्ट पहन के खड़े नहीं रह सकते, जैकेट पहनना पड़ता था, लेकिन अभी इतना ख़राब पर्यावरण है कि हम लोग गर्मी यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रही है, तो पर्यावरण का देखरेख के लिए भी
यह यात्रा कहाँ से शुरू की, कहाँ तक जाना है?
ये पूर्णिया से शुरू किया हूँ मैंने। आ, उसके बाद बारह ज्योतिर्लिंग, चार धाम और चौवालीस शक्तिपीठ की यात्रा।
bhagalpur बैजानी पंचायत के जमीन फुलवरिया गांव में सात दिवसीय भागवत कथा ज्ञान महायज्ञ की शुरुआत भव्य कलश यात्रा के साथ की गई। इस अवसर पर सैकड़ों श्रद्धालुओं ने बैजानी तालाब स्थित शिव शक्ति मंदिर से माथे पर कलश लेकर भागवत स्थल तक शोभा यात्रा निकाली। कथा के आयोजक कुश पांडे ने बताया कि अगले सात दिनों तक वृंदावन से आए संत जगतगुरु रामानुजाचार्य श्री अनंताचार्य द्वारा भागवत कथा का वाचन किया जाएगा। वहीं मुख्य यजमान के रूप में जय निवास पांडे, लक्ष्मी पांडे, अमित मिश्रा और श्रेया मिश्रा इस कार्यक्रम में उपस्थित रहेंगे। शोभा यात्रा में सैकड़ों की संख्या में श्रद्धालुओं ने हिस्सा लिया, जिससे माहौल श्रद्धा और भक्ति से भर गया।